Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। थाना कला गाँव की पंचायत को नहीं मिलेगा 334 बी का मुआवजा। रिकॉर्ड में किसी और के नाम मिली जमीन। वाया खरखोदा लोहारू मेरठ जाने वाली नेशनल हाईवे 334 बी के विस्तारीकरण का काम चला हुआ है, जिसके तहत जमीन का अधिक ग्रहण किया गया है। इसमें कुछ जमीन वह भी अधिग्रहित की गई है जिस पर मौजूदा हाल में थाना कला गाँव की पंचायत का कब्जा है। वह जमीन थाना कला ग्राम पंचायत के नाम है। करीब चौदह लाख अड़तीस हजार रुपये का मुआवजा बनता है, जो जिला रेवेन्यू विभाग में आया हुआ है। लेकिन जब पंचायत उस मुआवजे को लेने के लिए पहुँची तो पता चला कि ये मुआवजा पंचायत के खाते में नहीं डाला जा सकता। इस जमीन की जब खेवट से हिस्से पहले कभी हुए हैं, उनमें जिन लोगों के नाम ये जमीन है, मुआवजा पंचायत को न मिलकर उन लोगों के खाते में पहुंचेगा, जिसके बाद पंचायत को कई बार जिला रेवेन्यू कार्यालय से बेरंग लौटना पड़ा। थाना कला गाँव के सरपंच बलराम का कहना है कि गाँव पंचायत को कभी नहीं पता था कि ये मुआवजा किसी अन्य लोगों के खाते में जाएगा। गाँव पंचायत अब उन लोगों को तलाश रही है जिन लोगों के नाम ये जमीन है। गाँव पंचायत की तरफ से उन्हें मुआवजा दिलाने के लिए सहायता करेगी व कोई रिकॉर्ड निकलवाना पड़ा तो रिकॉर्ड भी निकलवाएगी, ताकि ग्रामीणों को उनके हिस्से के पैसे मिल सकें। अधिवक्ता सुमित दहिया का कहना है कि वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में तत्कालीन मुख्यमंत्री भजन लाल की सरकार में मुस्तरका मलकान से संबंधित हक ग्राम पंचायत को दिए थे। मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट में पहुँचा और माननीय सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया कि जमीन को प्रयोग व मैनेजमेंट के तौर पर पंचायतों को दिया जाता है। अगर जमीन अधिग्रहण होती है तो उसका मुआवजा मुस्तरका मालकान को ही जाएगा, मानी असली जो जमीन के हकदार हैं उन्हीं को मुआवजा मिलेगा, पंचायत को नहीं मिलेगा। आइए बात करते हैं थाना कला गाँव के सरपंच से, उनका इस विषय में क्या कहना है।
इसके बारे में जो ये तीन सौ चौंतीस में रोड में जो ये ज़मीन गई है, इसके मामले में मैं सोनीपत गया था डीआरओ ऑफिस। वहाँ पे जो ये ज़मीन है, इसमें पंचायत की कोई ज़मीन नहीं बताई गई। ये जो ज़मीन है, ये ज़मीन मुश्तरका मालकान की बताई गई है और ये पैसा मुश्तरका मालकान को ही मिलेगा, ना कि ग्राम पंचायत को। और इसकी जो है राशि है, वो राशि है चौदह लाख अड़तीस हज़ार चार सौ अड़सठ रुपये। और इसका जो रकबा गया है, वो रकबा है किला नंबर अठारह, नौ मुस्तिल का किला नंबर अठारह का अठारह मरले, उन्नीस का एक का चार मरले, बाईस का एक का चार मरले, कुल रकबा गया है ये एक कनाल छः मरले, जो कि इस पैसे का पंचायत से कोई लेना देना नहीं है।
मुस्तरका मालकान का ही है, जो कि ये मुस्तरका मालकान का जो भी इसका मालकान का हक है, वो इस पैसे को उठा सकेगा, उठा।
लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9 PM news channel. नमस्कार।